आंखों की रोशनी बढ़ाने और चश्मे का नंबर कम करने को लेकर कई प्रकार की मित्थे आए हैं ऐसा कहा जाता है कि नंगे पैर हरी घास पर चलने से आंखों की रोशनी बढ़ती है लेकिनी सकते नहीं है विग्यानिक तोर पर इस बात के कहीं पर भी तथे नहीं है इसके अलावा कई लोग दावा करते हैं कि चश्मे के नंबर को घटाया जा सकता है इस बात में भी सच्चाई नहीं है हाला कि यदि छोटी उम्र में चश्मा लग जाए तो बालिक होते होते बच्चे की आँगों का नंबर जरूर घट सकता है लोकल इटीन से बातचीत में आईजीमसी में बतोर असोसियेट प्रोफेसर कारेरत डॉक्टर परवीन पवर ने बताया कि आँखों की रोशनी बढ़ाने को लेकर कई प्रकार की मित्याये है ऐसी बातों के विग्यारिक तोर पर साक्षे नहीं है इसके अरावा चश्मे की नंबर को गटाने के दावे भी जूठे होते है देखे जो नंगे पहुंच अलके आँखों की रोशनी बढ़ जाएगी ऐसा कोई ड्रेक्ट पली कोई रिलेशन ऐसा नहीं है कोई स्टडीज नहीं है कि इस वर सम बोलें कि अजर आप नंगे पैर जे लेंगे तो आंखी रोशनी बढ़ने के लिए या आंखी को ठीक करने के लिए नॉमली होता है कि आप जब भी आप भर में बहार से आए बहार पहुंचे तो जूर आंखों को एक बार बाने से बहें हैं ताकि जो भी आपके अंखों में अंटर हुए हैं बाहर जाने से या पॉलेंस विरा रहते हैं धूल भी पढ़िए वो भी साफ हो जाए और वैसे नॉमली आप दो बार आंखे दिन में थंडे पानिस भांगे तो वैसी आपके ठीक रही भी साफ रही हां हरी सबजे को ब आख सकता है बढ़ सकता है नंबर बढने के लग लग कारण हो सकते हैं लंबर एक टाइम जब आपके चर्श्मा लग गया तो इस ताइम जैसे हमारा आउंख की ग्रोथ बढ़ती है आइबॉल का साइज बढ़ता है ऊज्छी नंबर टाइम बढ़े तो जीक है जासे आपक बढ़े होगा जैसा आपकी बॉड़ी की ग्रोथ हो रही है यह ऐसा नहीं है कि आप यह सोचें कि हाँ कुछ खाएंगे या कोई द्वाई खाएंगे उससे आपका चश्मा उतर जाएगा ऐसा नहीं है जो नंबर एक बार लगता है वह नंबर आपको लगाना ही चाहिए और ज पिट से नहीं बढ़े हैं